नमस्कार, आपका आर किचन में स्वागत है। आज हम आटा और दाल का पिट्ठा बनाने जा रहे हैं, जो कि खाने में बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। देखिए इसके लिए क्या-क्या सामग्री चाहिए। हमने एक कप दाल लिया है चना का, इसको अच्छा से धो लेंगे। धोकर इसको दो से तीन घंटा भिगोकर इसको रखना है, ताकि अच्छा से यह फूल जाए और नरम हो जाए। अब हम पीठा के लिए आटा तैयार करेंगे। एक कटोरी आटा लेंगे, जिसमें से थोड़ा सा आटा रख लेंगे सूखा। अब इसमें दो पिंच हल्दी डालेंगे, फिर एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप अपना स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। एक चौथाई चम्मच अजवाइन ले लेंगे, उसको क्रश करके डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक, और इसको अच्छा से सूखा में ही मिला लेना है, ताकि अच्छा से सभी कुछ मिल जाए इसमें। अब इसको पानी डालकर आटा तैयार करेंगे। आटा इस तरह का होना चाहिए जैसे कि पूड़ी का आटा न ज़्यादा हार्ड होता है न ज़्यादा मुलायम, उस तरह का कड़ा आटा सानना है। देखिए आटा सनकर तैयार हो गया। इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। देखिए मेरा चना दाल अब फूल गया है। अब इसको पानी में से छान कर मिक्सर जार में डाल लेंगे। चार पांच हरी मिर्च, मिर्च आप अपना स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। एक छोटा टुकड़ा अदरक लेंगे, दस बारह लहसुन छीलकर, स्वाद के अनुसार नमक, नमक आप कम बेसी अपना हिसाब से डाल सकते हैं। आधा नींबू का रस, नींबू का रस भी आप ज़्यादा कम कर सकते हैं, जैसा खट्टा खाते हैं उस तरह से। अब इसको बगैर पानी का पीसेंगे। इसको बार बार खोल कर चम्मच से हिला हिला कर पीसना है बगैर पानी का। आप सिलौटी पर भी इसको पीस सकते हैं। देखिए इस तरह का पीसा हुआ होना चाहिए, न ज़्यादा मोटा न ज़्यादा महीन करना है, इसको हल्का से दरदरा रखना है। देखिए इसको हम एक बर्तन में निकाल लिए हैं। अब इसमें हरा धनिया बारीक बारीक कटा हुआ डालेंगे और इसको अच्छा से मिला लेंगे। देखिए मेरा स्टफिंग बनकर अब तैयार हो गया है। देखिए दस मिनट बाद मेरा आटा थोड़ा मुलायम हो गया है। अब इसको अच्छा से फिर से थोड़ा मिला लेंगे। देखिए मिलाने के बाद इसको छोटा-छोटा पूड़ी जिस तरह का बनाते हैं उस तरह से लोई काटेंगे। आप यह हेल्दी पीठा बच्चा लोग को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। अब सभी लोई को गोल गोल करके चिकना कर लेंगे। अब लोई लेकर इसको हम पूड़ी का जैसा बेल लेंगे। आप सूखा आटा लगा कर भी बेल सकते हैं, नहीं तो तेल लगा कर भी बेल सकते हैं। ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला, इस तरह का होना चाहिए जैसे पूड़ी बनाते हैं उस तरह का। इसी तरह हम सभी लोई को पूड़ी के जैसा बेल कर रख लेंगे। अब हम स्टफिंग भरेंगे। खूब चम्मच भर कर लीजिए, जितना अच्छा सा स्टफिंग भरिएगा उतना अच्छा आपका पीठा बनकर तैयार होगा। देखिए इस तरह से बीच में एकदम रखना है।
और फिर चारों तरफ़ से उंगली से पानी लगा लीजिए हल्का हल्का, ताकि अच्छा से चिपक जाए। इसको इस तरह से आधा में मोड़ लेना है और अच्छा से उंगली की सहायता से इसको दबाकर चिपका लेना है। देखिए इस तरह से सभी चिपका कर फिर कांटा चम्मच लेके इसको उससे थोड़ा सा डिजाइन दे देना है। आप ऐसे प्लेन भी बना सकते हैं, नहीं तो कांटा चम्मच से ऐसे डिजाइन भी बना सकते हैं, नहीं तो आप पुड़किया गूँथते हैं उस तरह से भी पुड़किया गूँथ सकते हैं इसको। देखिए इसी तरह से सभी पूड़ी को भरकर रख लेंगे। देखिए अब हम सभी पीठा को भरकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको steam करेंगे। अब हम गैस जलाकर एक पतीला रख लेंगे और उसमें बर्तन में पानी डालेंगे और इसको गर्म करने के लिए रख देंगे। जब पानी अच्छा से खौल जाएगा तब हम इसको steam करेंगे। हम पूड़ी छानने वाला झंझरी में इसको steam कर रहे हैं। आप चलनी में भी कर सकते हैं। हल्का से इसमें झंझरी में तेल लगाएँगे ताकि पीठा चिपके नहीं। देखिए इस तरह से तेल को लगा लेंगे। देखिए पानी खौल गया है और पीठा को अच्छे से सरिया कर इसमें रख लिए हैं और पानी को ऊपर रख के ढक्कन से ढक दिए हैं। इसको पाँच मिनट इसको भाप में steam करना है। देखिए पाँच मिनट के बाद ये अच्छा से पक गया है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए अब यह ठंडा हो गया है। अब इसको हम तड़का लगाएँगे। अब हम पीठा को फ्राई करेंगे। कढ़ाई खूब अच्छा से गर्म कर लेना है फुल आंच पे और तेल को अच्छा से फैला लेना है चारों तरफ। अब इसमें आधा चम्मच सरसों डालेंगे और इसमें करी पत्ता भी डालना है। अगर आपके पास करी पत्ता है तो डालिए, नहीं है तो बगैर करी पत्ता का भी आप खा सकते हैं। हमने देखिए सूखा मेरे पास करी पत्ता था सो डाल दिए हैं। अब हम सभी पीठा को डालकर अच्छा से इसको भूज लेंगे। ज़्यादा भूनना नहीं है, हल्का से भूनना है इसको। बगैर फ्राई किए हुए भी आप यह पीठा खा सकते हैं, लेकिन फ्राई करने से इसका टेस्ट अच्छा बढ़ जाता है। देखिए अच्छा से हमने सभी पीठा को फ्राई कर लिए हैं। देखिए मेरा पीठा में कितना अच्छा स्टफिंग हुआ है। अगर मेरा पीठा का रेसिपी आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.